नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 42 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में यह विदेश में है, आगे की जिंदगी के विषय में जानना चाहते हैं कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे वीडियो के माध्यम से। और इनके हथेली पर जो भी चीजें हैं स्पष्टता के साथ इनको जाननी है, जो पॉजिटिव चीजें हैं, जो नेगेटिव चीजें हैं, और क्या कुछ आगे इनके जिंदगी पर घटित होने वाला है, इन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। इनके हथेली पर एक ऐसी पॉजिटिविटी बन रही है जिसको देख के एकदम दिल खुश हो गया, एकदम दिल खुश हो गया। इवन एक नहीं, एक से ज्यादा। और ऐसे जातकों की जिंदगी अचानक बदल जाती है। मतलब अपने 28 साल की आयु तक ये अपनी जिंदगी को नॉर्मल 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 बिता रहे थे, लेकिन सडनली 28 वर्ष के बाद इनकी जिंदगी बदली और ये बन गए करोड़ों के मालिक, एकदम करोड़ों के मालिक। और क्लियरली इनके हथेली को देख के मैंने कह दिया था 28 साल के बाद आपकी भाग्योदय हुई होगी और आप बहुत पैसे राइज किए होंगे, अपने राइज बहुत पैसे कमाए होंगे, जिंदगी पर बहुत राइज किया होगा आपने। तो इनका उत्तर हाँ में था। अब उसकी क्या वजह थी और आगे क्या तरक्की होगी, बस चीजों को देखना समझना। तो सबसे पहले आपकी पॉजिटिविटी को देखेंगे, एक नहीं एक से बहुत ज्यादा पॉजिटिविटी आपके हाथ पर है। अब सबसे पहला देखो शुक्र, इनके शुक्र को देख के ना एकदम दिल गार्डन हो गया, मतलब जबरदस्त शुक्र हथेली पर मौजूद। इंसान को हर एक किस्म का लग्जरी का सुख मिलता है, लाइफ टाइम कभी पैसे की दिक्कतें नहीं होती, पैसे ही पैसे जिंदगी पर, एकदम कंफर्म, एकदम कंफर्म। तो जबरदस्त शुक्र आपके हथेली पर मौजूद। फिर देखिए आपके हथेली पर जीवन रेखा, स्पष्ट जीवन रेखा एकदम भयानक, और इसी जीवन रेखा के साथ बनने वाली प्रोग्रेस रेखाएं, जहां पर से इंसान की तरक्की एकदम तय है, इसमें तो कोई संदेह नहीं है, एकदम तय है। तो ये चीज आपने देख लिया। फिर देखिए आपकी भाग्य रेखा, एक गई भाग्य रेखा यहां से आगे गई, ये देखो एक यहां से एक भाग्य रेखा सी गई और एक आगे भाग्य रेखा गई ये वाली, तो दो दो भाग्य रेखा आगे भी आपकी भाग्य रेखा कंप्लीटली आपके हथेली पर मौजूद, जहां पर से ऐसे जातकों को भाग्य का फल तो मिलता ही मिलता है, इसमें भी कोई संदेह नहीं है।
फिर देखिए आपके हथेली पर स्ट्रांग एक सन लाइन, जहां पर से एक फिशनुमा आकृति आपके सूर्य पर्वत पर भी बन रहा है। तो ये फिलहाल पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, अगर ये कंप्लीट होगा तो फिर तो बहुत बेनिफिट, बहुत पैसे जिंदगी पर। फिर आगे कुछ सूर्य रेखा के आपके ब्रांच भी हथेली पर हैं और यहां पर से कुछ दो तीन बुद्ध रेखाएं आपके हथेली पर मौजूद। तो ये सारी पॉजिटिविटी आपके हाथ पर थी। एक बृहस्पति पर बड़ा सा स्क्वायर, मतलब ये एकदम गजब स्क्वायर आपके बृहस्पति पर मौजूद, जहां पर से ये भी तरक्की को दर्शाती है जो कि जिंदगी पर होती है। और सारे ही प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ और हथेली एकदम गद्देदार अवस्था वाली, मतलब राजाओं के समान ऐसे जिंद राजाओं के समान अपनी जिंदगी को ऐसे जातक बिताते हैं, इसमें भी कोई संदेह नहीं है। तो ये सारी पॉजिटिविटी किसी के भी हथेली पर हो तो वो दाइश तो करेंगे ही करेंगे। एक से ज्यादा भाग्य रेखा है, एक बुद्ध रेखा सी भी बन रही है, प्रोग्रेस लाइन कंटिन्यू है, सूर्य रेखा अच्छी है और हथेली एकदम गद्देदार है, मतलब चमकदार, मतलब एकदम कह लो चमक भी रही है, गद्देदार भी है, मतलब जिंदगी अच्छी क्यों नहीं बीतेगी आपकी, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। तो ये कुछ पॉजिटिविटी आपके हथेली पर थी। अभी कुछ नेगेटिव चीजों को हम देखते हैं और इनके हथेली पर एक सीमियन लाइंस भी बन रहा है, उसको भी हम दिखाएंगे। तो कुछ नेगेटिविटी के रूप में हल्की हल्की राहु लाइन थी जो समय वाइज हम चीजों को बताने का प्रयास जरूर से करेंगे। और फिर एक डिस्टर्ब शुक्र वाली थी जो वैवाहिक जीवन में तकलीफों को इंडिकेट करती हैं। बाकी एक यवाकृति थी जो मानसिक दबाव के रूप में कुछ चीजों को दर्शाती हैं। तो ये सारी नेगेटिविटी आपके हाथ पर थी, जहां पर से बृहस्पति भी आपकी दबाव ली हुई कंडीशन में, इसको भी हम नेगेटिव रूप में लेंगे, जहां पर से वैवाहिक जीवन में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो इसके लिए हम उपाय देंगे। ये निहायत ही जरूरी है कि आप इसके लिए रेमेडीज करो, नहीं तो यहां पर से वैवाहिक जीवन में समस्याएं आती ही आती हैं। तो ये तो हो गई कुछ नेगेटिव इंपैक्ट, जिसके उपाय के लिए बृहस्पति देव की आराधना, बाकी कुछ एडिशनल उपाय का हम चर्चा आपसे अवश्य ही कर लेंगे। और सूर्य को रोजाना जल देना, ये भी एक उपाय हम आपको जरूर से बता रहे हैं। और बाकी जो भी चीजें हैं, जो भी इसके उपरांत उपाय हैं, वो हम जरूर आपको बताने का प्रयास करेंगे। अभी इनके हथेली पर एक अवस्था मौजूद है जिसको कहते हैं सीमियन लाइंस। इस हथेली पर वो कैसा फल डाल रही है वो देखो। एक सीमियन लाइंस यहां पर से देखो क्या कंप्लीट यहां से गई। अगर माइंड रेखा और हार्ट लाइन एक साथ मर्ज कर जाए तो उसको हम सीमियन लाइंस कहते हैं। और यहीं पर एक यवाकृति है जो इस एज में बेसिकली तकलीफ है। अब ऐसे जातक होते कैसे हैं? ऐसे जातक इमोशनल होते हैं, ऐसे जातक बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं। ये लोग दिमाग से कम दिल से ज़्यादा निर्णय लेते हैं, जहां पर से इनको तकलीफ होती है, क्योंकि इनके भोलेपन का लोग फायदा उठा सकते हैं, ये नॉर्मल है।
तो यहाँ पर से एक इमोशंस को बताया जा रहा है, जहाँ पर से ऐसे जातक इमोशनल तो होते हैं। इन लोगों को किसी भी प्रकार का निर्णय खास करके पारिवारिक मामले में सोच समझ के लेना चाहिए, नहीं तो बहुत ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और आपके क्लोज मित्र ही आपको धोखा देते हैं, जो कि आपके हथेली हमें बता रही है। तो बेसिकली यही एक दुष्प्रभाव आपके सीमियन लाइंस का आएगा। उसके उपरांत तो कोई विशेष दुष्प्रभाव हम देख नहीं पा रहे थे। उसके बाद भाग्य रेखा जो है वो तो है ही, वो तो प्रत्यक्ष रूप से हमें दिख ही रहा है, जबरदस्त है, एकदम जबरदस्त, उसको ही बताएंगे हम। तो ये कुछ नेगेटिविटी थी और कुछ अवस्थाएं बनी हुई थी। अभी प्रश्न है आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, तो डिटेल्स वाइज हम चलते हैं। तो देखिए आपकी बचपन से, देखो क्या है ना, बचपन से प्रोग्रेस लाइन तो थी, मतलब फिर भी लेकिन कुछ राहु रेखा भी थी, तो काफी दबाव के रूप में चीजें रही हैं, पारिवारिक समस्याएं रही हैं, काफी कष्ट आपने देखा ये इक्कीस साल तक तो बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। उसके बाद भी आपकी जीवन रेखा स्मूथ ही थी, बहुत अच्छी नहीं थी। उसके बाद भी कष्ट आपके जिंदगी पर आए होंगे, हल्की हल्की राहु लाइन थी, मतलब मान के चल लो सत्ताईस वर्ष की आयु तक आपने कष्ट देखा है, लेकिन जैसी आपकी प्रारंभिक समय से भाग्य रेखा थी, यहां पर से इंसान के जिंदगी पर कष्ट तो आते हैं, लेकिन ये लोग बड़े आराम से उसको निकाल लेते हैं, ये समझ लो आप। ये लोग मतलब कह लो ना कि ये लोग कुछ भी छोटा भी कार्य करेंगे ना, तो इनके जो शौक होंगे, इनके जो सुख सुविधाएं होंगे, उसकी प्राप्ति ईश्वर इनको जबरदस्त देगी। एक उनतीसवें साल में बड़ी तरक्की आपकी जिंदगी पर, एक तकरीबन सत्ताईसवें वर्ष में कोई दिक्कतें भी थी, और फिर देखो बत्तीसवें वर्ष में एक तरक्की, फिर देखो एक छत्तीसवें वर्ष में, मतलब आपने अपने जिंदगी के उनतीसवें साल की आयु के बाद पीछे मुड़ के नहीं देखा। एक बयालीसवें वर्ष में एक तरक्की, फिर देख लो यहां पर से ये देखो इकतालीसवें बयालीसवें में एक तरक्की है, और यहीं पर से एक राहु लाइन है कट आपकी तैंतालीसवें साल की आयु में, और बहुत स्ट्रांग कट है आपकी forty six, forty three years की एज में, ये समझ लो आप। जहां पर से ये चीजें हैं कि इंसान को ये तकलीफ दे सकती हैं, इस बात का आप ध्यान रखना। प्रॉब्लम्स आ सकती है 43 के एज में, उसके बाद देखो 45 में एक तरक्की, 48 में एक तरक्की, 49 में एक राहु लाइन, 50 में एक राहु लाइन, मतलब तीन धमाकेदार राहु रेखा आपके हथेली पर मौजूद, जहां पर से चीजें नॉर्मल नहीं रहेंगी, दिक्कतें आ सकती हैं। लेकिन फिर देख लो 51 में एक तरक्की, 54 में एक तरक्की, फिर देखो एक 60 इयर्स में तरक्की, उसके बाद भी आपकी काफ़ी अच्छी जीवन रेखा, जहां से दो मुखी जीवन रेखा का कार्य कर रही है। तो देश विदेश घूमते रहोगे, जहां जन्म प्लेस नहीं है वहां से दूर का आपका उन्नति, वहां से दूर की आपकी सेटलमेंट। तो बेसिकली आपके हथेली पर तीन राहु रेखा है और वो बहुत ताकतवर अवस्था में है। तो इसके रिगार्डिंग बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि आप रेमेडीज करो, नहीं तो फिर ये क्या है ना, खेल बिगाड़ सकती है, समझ लेना। मतलब आपकी जिंदगी बहुत अच्छी चल रही है, इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाएगी तो आप ये फील करोगे कि मतलब क्या ही पाप किया था मैंने जो मुझसे ये परेशानी हुई या मुझे ये परेशानी हुई। तो बस इसका उपाय बहुत सही मैं आपको बता दूंगा, जहां पर से चीजें नॉर्मल रहेंगी, एकदम खत्म तो नहीं होती। अगर आप श्रद्धा के हिसाब से कोई रेमेडीज करते हो, ट्रस्ट से करते हो, तो फिर फायदा होना ही होना है, एकदम होना है।
तो ये इनके जीवन रेखा का विश्लेषण था। बस एक तैतालीसवें साल में दिक्कत है, उसके बाद तो एकदम जिंदगी झिंगा लाला है, कोई टेंशन नहीं है। बस और थोड़ा सा पचासवें वर्ष के बाद थोड़ी परेशानी है, तो बस निश्चिंत रहिए, उपाय का हम डिस्कशन आपसे जरूर से कर लेंगे। तो ये इनके जीवन रेखा के विषय में था। अभी इनके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीजों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायर स्पाम है, मध्यम एज के बाद सफलता को पाते हैं ऐसे जातक, मूलतः सत्ताईस अट्ठाईस के बाद। और क्या गजब के प्लैनेट्स है, मतलब पचहत्तर परसेंट राज्यों का फल, ये करोड़ों के मालिक बनते और ये हैं भी जबरदस्त आपकी प्लैनेट्स जो कि आपके हथेली में बता रही इंसान की जिंदगी एकदम सुख में। अगर ये डिजर्व करते फिर भी सुख में रहेगा, नहीं करते फिर भी रहेगा, मतलब इनके भाग्य में था कि इनकी जिंदगी बहुत सुख में रहेगी। तो ये तो हो गई इनके पूरे पाम के प्लैनेट्स के विषय में कुछ बातें। अभी चलिए आगे की तरफ हम थोड़ा चलते हैं। तो ये देखिए इनका कलर, गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती ही करती है। थंब स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है, जबरदस्त इच्छा और जबरदस्त शस्त्र शक्ति। यहां पर से एक यवा आकृति, यहां पर से दो लाइन। अपने जिंदगी पर जो भी आप है अपने दम पर है, विशेष कोई सपोर्ट आपको नहीं मिला है। इच्छा शक्ति बहुत गजब की और सेकेंड फेलेंज पर डिजायर्स के बहुत ही उम्दा योग। व्यक्ति बड़े डिजायरेबल पर्सनैलिटी के होते हैं, बहुत कुछ इनको जिंदगी पर करना है, ये लोग करते अवश्य है। और सेकेंड फेलेंज आपका बड़ा है, जहां पर से इंसान के अंदर कार्य करने वालों की संख्या ज्यादा रहती है। कुछ एक स्क्वायर सा दिख गया हमें, कुछ एक ट्रायंगल सा दिख गया, तो व्यक्ति समझ लो, व्यक्ति समझ लो बड़े अच्छे होते हैं, बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं, जिंदगी पर कुछ करना है और करके दिखाना, ये इनकी इनर मानसिकता, और ये करते भी है, एकदम करते भी है। और जबरदस्त थंब है आपका। इंसान की पर्सनैलिटी झुकने वाली नहीं होती है, ना झूठ बोलने वाली होती है। ऐसे लोग कभी भी किसी को झूठी तसल्ली नहीं दे सकते, झूठा प्रॉमिस नहीं कर सकते। ये लोग हमेशा ही अच्छा सोच के कार्य करते हैं और अच्छा ही सोच के कार्य करते रहेंगे। तो ये तो हो गया थंब के बारे में। समझदारी के लूप काफी ज्यादा अच्छी, ऐसे व्यक्ति बहुत ज्यादा ही समझदार, अपने जिंदगी को समझदारी के तहत जीते आप निसंदेह। फिर देखिए फिंगर पे कई लाइंस आपके मौजूद है, जहां पर से इंसान दिल के एकदम बहुत अच्छे, इंसान के दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, हमेशा ही लोगों के लिए आप अच्छा सोचते हैं, हमेशा ही अच्छा सोचते रहोगे। और आपकी बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी, तो व्यक्ति गजब के हिम्मत एकदम जबरदस्त। बाकी हल्की ट्रेंड कर रही है ईश्वर के प्रति असीम श्रद्धा और सन और सैटर्न के अटैचमेंट है, तो व्यक्ति नियमित रूप से अपनी जिंदगी को जिएंगे, एकदम नियमित रूप से। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी फिंगर, बुद्ध फिंगर, क्या ही गजब, मतलब कम्युनिकेशन स्किल वाइज तो एकदम लाजवाब है। अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख पाते, समझा पाएंगे और बहुत ज्यादा ही इंटेलिजेंट है। अपने इंटेलिजेंस लेवल के दम पर आज अपने जिंदगी पर आप जो भी हैं, अपने दिमाग के दम पर हैं, अपने सच्चाई के दम पर है, अपने ताकत के दम पर है, अपने पराक्रम के दम पर है, क्योंकि आपकी बुद्ध फिंगर नॉर्मल नहीं और आगे भी आपको कोई नहीं हिला सकता, कोई झुटला नहीं सकता, क्योंकि आपके अंदर परम शक्ति मौजूद है, जहां पर से आप जिंदगी पर तरक्की अवश्य ही करोगे। और फिंगर काफी लंबी खड़ी है तो व्यक्ति एकदम क्रिएटिव, क्रिएटिविटी हद से ज्यादा, एकदम हद से ज्यादा, जागरूकता हद से ज्यादा, निसंदेह जबरदस्त फिंगर आपके तले पर मौजूद। अभी आपके प्लैनेट्स पर चलते हैं तो बृहस्पति, बृहस्पति में यहां से दबाव, जहां से पारिवारिक संदर्भ में, वैवाहिक जीवन में और साथ ही साथ क्लोज मित्र आपको धोखा देते हैं, इन संदर्भ में प्रॉब्लम्स और प्रारंभिक समय में काफी ज्यादा स्ट्रगल्स जो कि आपकी बृहस्पति हमें बता रही है। बाकी कुछ लाइंस है जो धोखे के योग थे, हालांकि 26-27 साल तक कोई धोखा भी जिंदगी पर मिलता है बहुत बड़ा। बाकी देखो यहां पर से स्ट्रांग आपकी स्क्वायर सी बन रही है, जहां पर से 30 वर्षों के बाद की जिंदगी अच्छी रही है और बाकी बृहस्पति भी 30 वर्षों के बाद की अच्छी है, मतलब इंसान को उच्च स्तरीय मान सम्मान मिलता है। अगर कोई कमी होती है वो पारिवारिक संदर्भ में होता है, तो निश्चिंत रहिए आपको इसका उपाय जरूर से मिलेगा और ये आपको करना भी चाहिए। तो बृहस्पति अच्छी है, बाकी परोपकार के अच्छे लाइंस, तो व्यक्ति परोपकारी होते हैं, जिंदगी को बड़े अच्छे तरीके से जीते हैं निसंदेह। परोपकार मतलब दूसरे के लिए कुछ करने की एक लालसा मानसा आपके अंदर मौजूद है और आप करते भी हो। तो यह बृहस्पति के बारे में था। बाकी सैटर्न, यहां से दबाव है तो व्यक्ति जबरदस्त मेहनती, एकदम कमाल के मेहनती, और कुछ एक लाइन यहां से शुक्र वह थोड़ी डिस्टर्ब सी गई आपकी, जहां पर से यह प्रारंभिक समय 33 34 तक स्ट्रगल, साथ ही साथ वैवाहिक जीवन में किसी ना किसी प्रकार की परेशानी को इंडिकेट करती है। फिर आपकी भाग्य रेखा एकदम स्ट्रांगली आपके सूर्य की तरफ मुड़ रही है, तो विदेशी सेटलमेंट के योग है, जो आपकी आपका एक प्रश्न था। बहुत ही आराम से आप विदेशी सेटलमेंट की तरफ जा सकते हैं, विदेशी धरती से धन लाभ वहां पर सेटल कर सकते हैं, धन अर्जन कर सकते हैं, जो कि आप अभी भी कर रहे हो, आगे भी आप जरूर से करोगे। एक थोड़ा पिक मैं दिखाता हूं, इंक लगा हुआ है इनका, ये देखिए जो इनकी फेट लाइन थी ना, ये देखो स्ट्रांग फेट लाइन, ये वाली, ये थोड़ा सा colour combination, strong fate line देखो क्या गजब, एकदम विदेशी धरती धन लाभ। बाकी ये जो लाइन्स है ना, ये एक शुक्र वलय के ब्रांचेस हैं जो कि थोड़ा डिस्ट्रैक्शंस को इंडिकेट करती हैं। बाकी लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत शानदार, व्यक्ति बहुत तेज तर्राक होते हैं, एकदम खतरनाक और स्ट्रांग आपकी एक सूर्य रेखा देखो क्या गजब, और आगे भी एक सूर्य रेखा और यहां से भी एक सूर्य रेखा। ये जो लाइंस हैं थोड़े डिस्ट्रैक्शंस को इंडिकेट करते हैं, कभी कभार कंफ्यूजन्स को बताती हैं, तो किसी भी प्रकार का निर्णय बिना परामर्श के होना ही नहीं चाहिए। और यहीं पर से एक फिशा बन रहा है, लेकिन पूर्णतः कंप्लीट नहीं हुआ है। अगर ये कंप्लीट होता है तो बहुत फायदा, लेकिन अभी इसमें समय है। बाकी सूर्य रेखा तो अभी आपकी जबरदस्त है, एक से ज्यादा कम मेहनत में ज्यादा सफलता की तरफ इशारा करा रही है।
फिर सन बहुत ही अच्छा इंसान को नेम फेम जिंदगी पर मिलता ही मिलता है। और बुध भी काफी ज्यादा शानदार, मतलब गजब, मतलब एकदम गजब है आपका बुध, जहां से इंसान बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले। और बुध रेखा तो एकदम शानदार, मतलब इंसान की जो इंटेलिजेंस लेवल होती है ना, ये बड़ी शानदार होती है। मतलब चीजों को समझने की जो क्षमता होती है ना, कैपेसिटी जो होती है ना, ये बड़ी गजब की होती है। और इंसान को जंगल में छोड़ दो, पैसा कमा के ले आएंगे। इतने ज्यादा तेज तर्राक व्यक्ति आप, इतने ज्यादा तेज है। तो सारे इंडिकेशंस आपके बुद्धि पड़ते हैं, जहां पर से इंसान की जिंदगी बहुत ही अच्छी बीतती है। सन मरकरी अच्छा है, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले इंसान हैं आप। फिर चलिए आपके मंगल की तरफ, स्ट्रांग मार्स। बाकी एक और ये आपकी एक विवाह रेखा है जो कि तकरीबन आपके इकतालीसवें साढ़े की, हमें इकतालीसवें बयालीसवें साढ़े की बता रही है, बहुत स्ट्रांग है। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी मंगल, जबरदस्त है, पराक्रम हद से ज्यादा। हालांकि कुछ केस मुकदमे के योग थे और इनके जिंदगी पर चल भी रहे हैं, तो इसका मतलब है कि व्यक्ति के ऊपर केस मुकदमे आते हैं। अब बात करते हैं विजय किसका होगा, जीत किसकी होगी, तो बेशक आपका होगा, क्योंकि आपकी मंगल जो है ना बड़ी जबरदस्त है, जो आपको ओवर पराक्रमी बना रही है। और इंसान की अगर पराक्रमी होता है तो उसके पराक्रम के सामने किसका ही चलता है। और ये लोग सच्चे हैं तभी तो पराक्रमी, अदरवाइज क्यों रहते हैं पराक्रमी। एकदम सच्चे व्यक्ति है तभी तो अपने जिंदगी को पराक्रम से जीतते हैं। किसी के अंडर कार्य नहीं करना चाहते, ना कभी कर पाएंगे। मंगल अच्छा है तो दीर्घायु, मंगल अच्छा है तो जमीन जायदाद से अच्छा खासा धन लाभ। अगर ये जमीन में इन्वेस्ट करे, प्रॉपर्टी ले, तो इंसान को बहुत फायदा जिंदगी पर मिलता है, एक्सट्रीम लेवल का फायदा, जो कि आपकी मंगल हमें बता रही है। और लॉजिकल तो है, समझदार तो है, समझदारी में किसी प्रकार का संदेह नहीं है। तो ये मंगल के विषय में था। बाकी स्ट्रांग चंद्रमा विदेशी दर्द धन लाभ तो होता ही होता है। कुछ एक स्क्वायर से बन रहा है जहां पर से ये भी विदेशी दर्द धन लाभ को दर्शा रही थी। और यहीं पर से कुछ लाइंस जो बड़ी बड़ी यात्राओं की तरफ परिचय करा रही है, जो बेसिकली घर से दूर का होता है, मान के चलो विदेश का ही होता है। यहां पर से एक लाइंस जो है ये भी हल्की हल्की विदेशी दर्द से धन लाभ को दर्शा रही है। चंद्रमा अच्छी है, जिंदगी पर पैसे की फ्लो बनी रहती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। ऐसे जातकों को मूलतः धन की दिक्कतें नहीं होती। और चंद्रमा बड़ा गजब का है। और कुछ दो मुखा जीवन रेखा आपकी है जहां पर से स्थान परिवर्तन के योग हैं, और आपके साठ वर्षों के बाद ये योग प्रबलता के साथ है, ये देखो। और केतु पर्वत पर एक स्ट्रांग फिश जहां पर से आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है और जीवन रेखा के बल को इंक्रीज भी कर रहा है। कुछ लाइंस आपके शुक्र पे जहां से मनी मैनेजमेंट में अच्छे हैं और साफ सुथरा शुक्र है, मतलब पर्सनालिटी इनकी ऐसी होती है ना कि अभी भी देख के समझ नहीं पाओगे आप। और जबरदस्त शुक्र है, एकदम माइंड ब्लोइंग, जहां पर से इंसान की जिंदगी एकदम लग्जरी में रहती है, एकदम लग्जरी में। कुछ लाइंस आपके जो लग्जरी के सुख को दर्शा रही प्रॉपरली आपके हाथ पर है। और फुटबॉल के समान शुक्र है, मतलब क्या ही कहने, पर्सनैलिटी, शादी के बाद की भाग्योदय, साथ ही साथ जिंदगी बड़ी ऐशो आराम में, और इनको चाहिए भी इनकी जिंदगी बहुत अच्छी बीते, प्रॉपर लग्जरी के शौकीन व्यक्ति हैं।
कुछ मंगल पर टेंशन के लाइन ऑफ व्यक्ति कभी कभार चिंता स्वभाव के हो सकते हैं। बाकी यहां पर से एक ट्रायंगल सा है और मंगल तो अल्टीमेट है, एकदम अल्टीमेट, जहां पर से इंसान ओवर पराक्रमी होते हैं, एकदम पराक्रम गजब का। और मंगल रेखा अच्छी या स्ट्रांग आपकी जीवन रेखा, आयु दीर्घायु इसमें कोई संदेह नहीं है, इसमें संदेह रखना भी मत। हालांकि आयु किसी के हाथ में नहीं है, फिर भी यहां पर से इंसान लंबे ही बचते हैं। फिर देखिए आपकी भाग्य रेखा शुरुआती दौर से बहुत एक्टिव नहीं थी, छब्बीसवें साल के बाद ये एक्टिव होनी शुरू हुई और विदेशी दर्शी धन लाभ की तरफ परिचय कराई। और स्ट्रांग आपकी जिंदगी का लास्ट तक भाग्य रेखा तो अल्टीमेट है और सूर्य रेखा तो मैंने बता ही दिया, ये भी कोई नॉर्मल नहीं है, ये भी जबरदस्त है। एक बुध रेखा से बन रही है, आगे चल के व्यापार में इन्वेस्ट कर ही सकते हो, इसमें भी कोई संदेह नहीं है। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी माइंड रेखा तो सीमियन लाइन सी बना रही है, कुछ दबाव के रूप में प्रारंभिक समय में योग थे, बाकी माइंड रेखा भी अच्छी गई। और यहां पर से देखो एक यवा करते हो, जिंदगी का लास्ट का मान के चल लो आप। और स्ट्रांग आपकी माइंड रेखा, इसमें कोई संदेह नहीं है। माइंड रेखा हार्ट लाइन एक ही है, सीमियन लाइंस बहुत ही अच्छी है। अब बात करते हैं इसको कौन सा एज हम बताएंगे। अगर हम इधर से आते तो ये बता रहे, इधर से आते तो ये बता रहे, लेकिन ये बात याद रखना कि सीमियन लाइंस के केस में ये आपका जिंदगी का लास्ट का ही समय होता है, जब भी कोई एक रेखा रहे। और स्ट्रांग आपकी फेट लाइन मतलब आगे भी बढ़िया एकदम गजब, कोई दिक्कत नहीं है। भाग्य रेखा एकदम अल्टीमेट है। बुद्ध रेखा भी थोड़ी और ताकत आनी बाकी आएगी तो फिर मजा ही मजा। ये अगर आयु को हम देख लें तो ये तकरीबन आपके 50 साल के बाद है, 55 में से लेके बासठ में के बीच में कुछ एक मानसिक दबाव के रूप में योग है। हालांकि उस समय प्रोग्रेस लाइन आपकी अच्छी बनी हुई तो फिर काय का टेंशन है, इसके लिए भी हम उपाय आपको जरूर से दे देंगे और एक डिस्कशन भी करते हैं, ज्यादा मत सोचिए आप। तो ये था का का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली में शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।